हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके चैनल competitivetargetclasses पे। जैसा कि आप सभी को पता है कि यहाँ पे बिहार दरोगा की क्लास स्टार्ट करवा दी गई है। तो आज का क्लास बेसिकली पॉलिटी का है। तो पॉलिटी के क्लास में भी आज आपातकाल के बारे में जानोगे। इससे पहले की बात मैं बताऊं कि आप लोग को अनुच्छेद के बारे में, अनुसूची के बारे में और जो भारतीय संविधान में बाईस भाग है इसके बारे में क्लास करवा दिया गया है, जो कि प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हो। यदि आपसे बात किया जाए कि एक से अनुच्छेद कितने हैं, अनुच्छेद एक से लेकर तीन सौ पंचानवे जो अनुच्छेद है, इसको मैं हर एक टॉपिक पे, मतलब कि हर एक टॉपिक पे आपको कवर करा दिया गया है। जैसे कि मौलिक अधिकार हो गया, नीति निर्देशक तत्व हो गया, फिर उसको भी भाग के अनुसार बताया गया, जो कि भाग कितने हैं, बाईस। तो भाग वन में अलग वीडियो बनाया गया, भाग दो, भाग तीन, भाग चार, भाग, भाग पाँच, ऐसे करके आप लोग को हर एक भाग के बारे में जानकारी दिया गया, जो कि आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो कि वहाँ पे सारे वीडियो अवेलेबल है, खासकर पॉलिटी का क्लास, क्योंकि पॉलिटी के बाद मैं हिस्ट्री का क्लास लूँगी, हिस्ट्री के बाद मैथ का क्लास लूँगी, मतलब क्लास आपका कंटिन्यू अब चलने लगेगा, जो कि बिहार दरोगा के लिए है। आज का वीडियो आप लोग आपातकाल के बारे में, आपातकाल के बारे में जानोगे कि ये आपातकाल होते क्या हैं, जो कि इमरजेंसी लागू कर दी जाती है, कौन से अनुच्छेद के तहत किए जाते हैं, फिर इसे कौन लागू करता है, कौन हटाता है, मतलब इससे जुड़ी हुई हर एक चीज़ वो आप लोग जानोगे। इससे पहले यदि बात किया जाए कि अनुच्छेद का आपका पूरा अच्छे से कवर करा दिया गया, अनुसूची, अनुसूची वाला वीडियो जो कि आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आया, जो कि अनुसूची में बारह अनुसूची का मैंने जिक्र किया था। इससे इसमें यदि मूल संविधान में बात किया जाए कि मूल संविधान में कितनी अनुसूची है, तो आठ अनुसूची है। इन बारह अनुसूची को मैंने चार चार अनुसूची करके ऐसा ट्रिक वे में बताया कि आप लोग सबको बहुत अच्छा लगा है, जैसा कि comment देखकर लग रहा है। तो अनुसूची में सबको ट्रिकी बाई करके बताई हूँ। वैसे ही आज आपातकाल का चैप्टर चलने वाला है। आपातकाल में तो आज बेसिकली आप लोग जानोगे आपातकाल, ये आपातकाल होता क्या है, मतलब आपातकाल जो तीन अनुच्छेद के अनुसार लाया जाता है, जो तीन सौ बावन सुनते होगे कि आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, तीन सौ साठ। इसके साथ साथ ही आप लोग जानते होंगे आर्टिकल तीन सौ अंठावन, आर्टिकल तीन सौ उनसठ, ये आर्टिकल होते क्या हैं, जिसमें यदि आर्टिकल 352 के बारे में बताया जाए कि आर्टिकल 352 जो कि ये राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल लागू कौन करते हैं, फिर ये लागू क्यों किया जाता है, ये हटाया कैसे जाता है, और यदि लागू होते हैं तो शुरू में कितनी अवधि के लिए लागू होते हैं और लागू होने के बाद ये कितनी अवधि तक अवधि तक रह सकते हैं, और अभी तक राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार लगाया गया है उसके बारे में जिक्र करेंगे। इसके साथ साथ यदि आर्टिकल 356 के बारे में बोला जाए कि ये है राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में जानोगे आज। आर्टिकल 356 के बारे में बोला जाए तो राष्ट्रपति आपातकाल, तो ये क्या होते हैं और इसे कौन लागू करते हैं कि राष्ट्रपति शासन जो लाया जाता है, फिर वित्तीय आपातकाल लाया जाता है, फिर आर्टिकल 358 में है कि आर्टिकल 19 इसमें सम्मिलित नहीं होता, मतलब आपातकाल यदि लागू कर दिया जाए तो आर्टिकल 19 ऑलरेडी निलंबित हो जाते हैं। यदि आर्टिकल 359 को बारे में बात किया जाए कि आर्टिकल 359 आपातकाल से कैसे रिलेटेड है, तो इसलिए है क्योंकि इसमें बोला जाता है कि आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 ये दोनों अनुच्छेद को जो छोड़कर बाकी अनुच्छेद को आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है और ये दोनों आपातकाल को निलंबित नहीं किया जा सकता। तो आज के वीडियो में आप लोग जानोगे आपातकाल के बारे में। अभी बहुत सारे कन्फ्यूजन होगा कि ये क्या लिखा हुआ है, तो इन कन्फ्यूजन को आपको दूर किया जाएगा। यकीन मानो आज के बाद जो भी आपातकाल से क्वेश्चन आएंगे वो आप इजी वे में सॉल्व कर लोगे। मतलब कि यदि आप आपातकाल का कोई भी एमसीक्यू टेस्ट सीरीज लगाते हो और हमारा वीडियो देख लेते हो तो एक भी क्वेश्चन गलत होने की संभावना नहीं है। यदि अभी तक आप आपातकाल के बारे में नहीं जानते होगे, यदि जान रहे होगे तब तो अच्छी बात है, ये आपका रिवीजन हो जाएगा। यदि नहीं जान रहे होगे तो यहाँ से एक एम सी क्यू क्वेश्चन तो लाया ही जाएगा, लेकिन यदि कोई आपके पास में जैसे कि ल्यूसेंट का एम सी क्यू होगा, ये चैप्टर पढ़कर वहाँ पे लगाने की कोशिश करो तो यकीन मानो एक दो क्वेश्चन के अलावा कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा या फिर सारे क्वेश्चन सही होने की पूरी संभावना है। तो आज का कौन सा टॉपिक रहने वाला है? आपातकाल। आपातकाल मतलब कि इमरजेंसी। यदि पूछा जाएगा कि आपातकाल किस संविधान से लिया गया, तो ये जर्मनी के संविधान से लिया गया।
ये क्वेश्चन भी आते हैं। और आपातकाल कितने तरह के आपातकाल लगाए जाते हैं, जो कि हर एक कन्फ्यूजन आपका यहाँ पे दूर होगा। तो तीन तरह के आपातकाल, कौन-कौन से आपातकाल? पहला राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल का चर्चा कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। यदि फिर क्या बोला जाएगा? राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। फिर आपका आ जाता है वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल का किसमें जिक्र किया गया? अनुच्छेद तीन सौ साठ। तो ये तीन अनुच्छेद आपको याद करना, ध्यान देने की बहुत ज़रूरी होता है। कौन-कौन? आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। अब इसके बारे में हर एक टॉपिक आपको बताएंगे कि इसको लाता कौन है, जारी कब होता है, मतलब कि तोड़ तोड़ के वो हर एक पॉइंट बताएंगे जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो यदि आप हमारे वीडियो पे नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। I hope so ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा। तो यदि सबसे पहले बोला जाए कि ये किस आधार पे लागू होते हैं, मतलब राष्ट्रीय आपातकाल है तो इसका आधार क्या होता है, बेस क्या होता है, कैसे लागू होते हैं, तो वो देखते हैं। आधार, सबसे पहला आधार के बारे में जानेंगे कि यदि बाह्य आक्रमण, युद्ध, सशस्त्र विद्रोह के बारे में पूछा जाए कि कौन से आपातकाल के दौरान आते हैं, तो वो राष्ट्रीय आपातकाल, मतलब कि भारत का दूसरे देशों के साथ युद्ध होता है, फिर बाहरी देशों के साथ आक्रमण यदि कोई कोई देश कर देता है या समझौता कौन से किस में आते हैं, तो वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आते हैं, जो कि राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान उसे लिया जाता है। तो इसमें आपका जिक्र किस आधार पे होते हैं? बाह्य आक्रमण, बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह, और युद्ध, क्योंकि आप लोग जो यहाँ पे लिखाए जा रहे हैं बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह और युद्ध, मतलब कि बाहरी देश जब इंडिया पे, भारत पे आक्रमण कर देते हैं, इन सबको का जिक्र कहाँ पे किया गया है, तो ये राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान आते हैं, जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। उस दौरान राष्ट्रपति जो कि घोषित करते हैं उनके बारे में यहाँ पे बताऊंगी। और यदि पूछा जाए कि राष्ट्रपति शासन कब लागू होता है, जब राज्य में संवैधानिक तंत्र फेल हो जाते हैं, मतलब राज्य वो अपना काम करने से सोचता है कि अब मैं नहीं कर सकती, तो वो राष्ट्रपति वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा देते हैं। तो ये यहाँ पे हो जाएगा राज्यों में संवैधानिक, संवैधानिक तंत्र फेल होने पर, फेल होने पर क्या लगता है, राष्ट्रपति शासन। यदि वित्तीय आपातकाल के बारे में को पूछा जाए, जो कि अभी तक तो को किसी भी मतलब अभी तक नहीं एक बार भी हुआ है, वित्तीय संकट आ जाता है किसी भी राज्य में, वित्तीय संकट। यदि पूछा जाए उद्घोषणा कौन करते हैं, रा, राष्ट्रीय राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रपति शासन या वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा कौन करते हैं, मतलब कौन बोलता है, तो ये लगता है तो हमारे राष्ट्रपति। ये सारे एमसीक्यू क्वेश्चन है जो बहुत बार आपको देखने को मिला होगा। यदि उद्घोषणा, उद्घोषणा के बारे में पूछा जाए कि आर्टिकल 352, 356 और 360 को कौन करते हैं, तो राष्ट्रपति। इसमें भी लिखो राष्ट्रपति और यहाँ पे भी राष्ट्रपति। यदि पूछा जाए कि आर्टिकल 352 राष्ट्रपति जब लगाते वो किनकी सलाह पे लगाते, तो मंत्रिपरिषद के सलाह पे, वो भी लिखित। ये तो मौखिक के आधार पे होगा, लेकिन यहाँ ये कब होगा, लिखित के आधार पे। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। यदि सलाह की बात पूछी जाए कि सलाह, सलाह किससे लेते राष्ट्रपति, सलाह तो मंत्रिमंडल परिषद, मंत्री मंत्री परिषद पे और लिखित सिफारिश पे, तो ये भी देखना, लिखित, लिखित होता है। यदि पूछा जाए कि आर्टिकल 356 लागू करने के लिए राष्ट्रपति किसकी सलाह लेते, तो राज्यपाल या मंत्रिमंडल, राज्यपाल या मंत्रिमंडल। और ये लिखित सिफारिश होती है या मौखिक रहता है, तो ये ओरल होता है, जो कि मौखिक, यदि राज्यपाल मौखिक रूप से भी बोलेंगे तो आर्टिकल 356 राष्ट्रपति लगा सकते हैं। यदि वित्तीय आपातकाल के बारे में पूछा जाए तो ये अभी तक तो राष्ट्र मतलब कि राष्ट्रपति खुद से लगा सकते हैं वित्तीय आपातकाल, वो मौखिक भी रूप से होता है। इसके आगे यदि बात किया जाए कि पूछा जाए कि अनुमोदन कितने दिन पे होता है, तो अनुमोदन यहाँ से क्वेश्चन आते हैं आपके। अनुमोदन के बारे में पूछा जाए कि यदि आर्टिकल 352 का अनुमोदन कितने दिन पे किया जाता है तो 30 डेज, मतलब कि एक माह। आर्टिकल 356 का कितने दिन में अनुमोदन किया जाता है तो 60 डेज, मतलब कि दो माह। और यदि वित्तीय आपातकाल के बारे में बोला जाए तो ये भी 60 डेज, मतलब कि दो माह। और यदि पूछा जाता है कि यदि राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो जाता है तो वो कितनी अवधि तक होता है, मतलब छः छः मंथ के लिए वो अनिश्चित काल के तक रह सकता है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। हर एक पॉइंट आपका कवर करा दिया जाएगा यहाँ पे कि अवधि पारित होने के बाद कितने समय तक लगे हुए रहते हैं। अवधि मतलब अवधि का टाइम पूछा जाएगा, टाइम पीरियड कितना होता है। चलो अवधि पूछ बोला जाए कि अवधि कितने समय तक राष्ट्रीय आपातकाल लागू रहता है, तो कि ये होता है छः छः मंथ, छः छः माह से अनिश्चित काल तक। कब तक रहता है? अनिश्चित, इसका कोई काल नहीं है, अनिश्चित काल तक तक लगा रहता है। यदि पूछा जाए आर्टिकल 356 की अवधि कितनी होती है तो ये छः छः मंथ के लिए तीन साल तक लागू होता है, मतलब छः छः माह के लिए। मैक्सिमम पूछा जाए कि राष्ट्रपति शासन कितने दिन तक लागू रहते हैं तो तीन साल तक बढ़ सकता है, तीन साल तक बढ़ सकता है। यहाँ पे लिखे कि कितने दिन, मतलब छः छः माह से लेकर ये अनिश्चित काल तक, ये छः छः माह तक के लिए तीन साल। जबकि वित्तीय आपातकाल के बारे में पूछा जाएगा कि मैक्सिमम इसकी अवधि क्या रहती है तो वो अनिश्चित काल तक, क्योंकि इसका जिक्र अभी नहीं किया गया, या इन्फिनेटिव रहता है, मतलब अनिश्चित काल तक, अनिश्चित काल तक। यदि पूछा जाए कि राष्ट्रीय आपातकाल लागू रहता है तो इसे हटाने का प्रावधान, मतलब इसे हटाता कौन है, तो लागू तो सबको पता है कि राष्ट्रपति करते हैं। यदि राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में पूछा जाए कि कौन लागू करते हैं तो राष्ट्रपति, राष्ट्रपति शासन भी राष्ट्रपति, और वित्तीय आपातकाल राष्ट्रपति। वित्तीय आपातकाल किसकी सलाह पे, तो राष्ट्रपति खुद अपनी मर्जी से लागू करते हैं। यदि राष्ट्रपति शासन किसके आधार पर, तो राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के आधार पर, और वो भी ओरल रूप से। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो वो ओरल होता है या वो लिखित होता है, रिटर्न होता है, तो वो ओरल होता है। जबकि राष्ट्रीय आपातकाल मंत्रिपरिषद की सिफारिश पे लागू किया जाता है जो कि लिखित हो जाता है। यदि हटाना पूछा जाए कि हटाया किसके आधार पे जाता है, यदि हटाने का जिक्र पूछा जाए कि हटाया किसकी सलाह पे जाता है तो राष्ट्रपति, राष्ट्रपति। यदि आर्टिकल 356 के बारे में पूछा जाए कौन हटाते हैं तो राष्ट्रपति। और वित्तीय आपातकाल के बारे में पूछा जाए कौन हटाते हैं तो राष्ट्रपति। और कितने मत पे, यदि मत की बात किया जाए कितना मत मतलब कितने वोटिंग के आधार पे राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, राष्ट्रपति शासन लगता है, वित्तीय आपातकाल, तो संसद में जितने सदस्य होते हैं उसके दो बटा तीन सदस्य का मत यदि प्राप्त हो तो राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। मत के बारे में पूछा जाए कि मत कितने मिलेंगे, दो बटा तीन परसेंट, फिफ्टी परसेंट और वित्तीय आपातकाल फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ तक आपने जाना कि राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपातकाल ये तीनों है, होते क्या है। तो राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन के तहत, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के तहत, वित्तीय आपातकाल तीन सौ साठ के तहत। यदि बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह और युद्ध का चर्चा बोला जाए कि कौन किस में आते तो राष्ट्रीय आपातकाल में। इसकी उद्घोषणा कौन करते तो राष्ट्रपति। किसकी सलाह पे तो मंत्रिपरिषद की सलाह पे लिखित रूप में। कितने दिनों का अनुमोदन किया जाता है तो एक माह, जो कि थर्टी डेज। और यदि पूछा जाए इसकी अवधि क्या होती तो छः छः माह से लेकर अनिश्चित काल तक। वहीं इसे हटाते कौन तो राष्ट्रपति दो बटा तीन मत से। यदि राष्ट्रपति शासन के बारे में जानोगे कि राष्ट्रपति शासन है क्या, कौन से अनुच्छेद में होते हैं तो तीन सौ छप्पन अनुच्छेद में होते हैं। राज्यों में संवैधानिक तंत्र फेल होने पर होता है, लगाया जाता है। फिर राष्ट्रपति उद्घोषणा राष्ट्रपति करते हैं, किसकी सलाह पे, राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के सलाह पे, मंत्रिमंडल के सलाह पे। सिक्सटी डेज के लिए, छः छः माह तक के लिए। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तीन साल तक। कितने साल तक बढ़ जा सकता है? मात्र तीन साल तक। इसे हटाते कौन है? राष्ट्रपति फिफ्टी परसेंट वोटिंग के आधार पर। वित्तीय आपातकाल जो कि अभी तक लागू नहीं किया गया है कहीं पे भी, तो वित्तीय संकट पड़ने पर अनुच्छेद 360 में राष्ट्रपति इसे उद्घोषणा करते हैं। किसकी सलाह पे? खुद राष्ट्रपति अपनी मर्जी से। और सिक्सटी डेज में अनुमोदन कितने में किया जाता है? दो माह तक। और कितने अवधि तक ये लगाया जा सकता है, जो कि अभी तक तो लगाया नहीं किया गया, लेकिन प्रावधान है अनिश्चित काल तक, जो कि वित्तीय संकट हो जाती है। इसे हटाता कौन है? राष्ट्रपति फिफ्टी परसेंट तक। तो यहाँ तक तो आपका क्लियर हो गया होगा। आगे के इस यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट है, आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह और युद्ध, इसे आप लोग लिख लो। तो यहाँ तक तो सेवन पॉइंट आपका क्लियर होता है। एट पॉइंट में क्या है वो देखते हैं कि ये कितने अवधि तक, मतलब कब कब लगाया गया है, कहाँ लगाया गया है और इसका प्रभाव किस पे पड़ता है। जब ये लागू हो जाते तो इनके प्रभाव की कहाँ कहाँ पड़ता है वो देखते हैं। तो दो चीज़ से और क्वेश्चन आते हैं, एक हो गया प्रवाह और एक हो गया कब लागू किए गए हैं। तो सेवन पॉइंट तो लगा लिखा दी थी, एट में आता है प्रभाव। प्रभाव यदि राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो जाते तो सबसे ज़्यादा प्रभाव किस पे पड़ता है? तो ये पड़ेंगे संघ सरकार पे। संघ सरकार। यदि राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है तो सबसे ज़्यादा प्रभाव किस पे पड़ेगा? विधानसभा ही भंग हो जाएंगे, विधानसभा भंग हो जाती है। और यदि पूछा जाए कोई भी राज्य में यदि वित्तीय आपातकाल हो लग जाता है तो क्या होता है, मतलब वित्तीय आपातकाल मतलब वित्तीय संकट जब हो जाता है तो क्या प्रभाव पड़ता है? सबकी सैलरी काट ली जाती है। तो ये सैलरी जो कि अभी तक तो लगा नहीं, I hope so कभी लगे भी नहीं, कट जाता है। यदि उदाहरण पूछा जाए कि कब कब, यदि इसका एग्जाम्पल पूछा जाए जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे मैंने बताया कि बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह और युद्ध मतलब आंतरिक अशांति पर कितने बार राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल लागू किए गए, तो तीन बार लागू किए गए। तो तीन बार कौन कहाँ कहाँ लागू किए गए? तो पहला उन्नीस सौ बासठ से लेके उन्नीस सौ बासठ से अड़सठ, चीन, चाइना और इंडिया के बीच में, जो कि बहुत फेमस है, तो इसे देख लेना। दूसरा कब हुआ था और तीसरा कब हुआ था सब अभी बताऊंगी। यदि 1971 से 75 के बारे में बोला जाए तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था। ये डेट को आप याद करना। यदि बासठ से अड़सठ के बीच में पूछा जाए तो चाइना इंडिया, 1971 से 75 के बारे में पूछा जाए तो इंडिया पाकिस्तान। यदि आंतरिक अशांति के बारे में पूछा जाए कि आंतरिक अशांति के दौरान राष्ट्रीय आपातकाल कब लागू किया गया तो वो भी लिखवा देते उन्नीस सौ पचहत्तर से 1975 से लेकर 77 तक, जो कि अपने राज्य में हुआ था जब इंदिरा गांधी पीएम बनी थी, तो वो वाला आंतरिक अशांति के कारण। यदि पूछा जाए राष्ट्रपति शासन कब लागू हुए थे इसके एग्जाम्पल, तो सबसे ज़्यादा ये यूपी में लगे थे, यूपी में मैक्सिमम बार, और पंजाब में उन्नीस सौ इक्यावन में। मैक्सिमम यूपी में लगते हैं और पंजाब में उन्नीस सौ इक्यावन में लगा था राष्ट्रपति शासन। वहीं वित्तीय आपातकाल के बारे में तो अभी तक तो कोई एग्जाम्पल नहीं है, क्योंकि अभी तक कोई भी वित्तीय आपातकाल किसी भी राज्य में नहीं लगा है। और यदि एक चीज़ का बोला जाए कि आपातकाल के दौरान, जो कि आर्टिकल 358 और 359 के बारे में चर्चा की हूँ, यदि आपातकाल लगता है तो अनुच्छेद 19 अपने आप से निलंबित हो जाते हैं। वहीं आर्टिकल 359 में बताया गया है कि यदि राष्ट्रीय आप, ये आपातकाल लागू होते हैं तो अनुच्छेद 20 और 21 अनुच्छेद जो कि निलंबित नहीं होते हैं, तो इसे नोट में लिख लेना। और ये क्वेश्चन 2019 में मेंस वाले में जो क्वेश्चन बिहार दरोगा में आए हुए थे कि यदि राष्ट्रीय आपातकाल लागू होता है तो कौन से अनुच्छेद निलंबित नहीं होते हैं। आपातकाल, आपातकाल लागू होने पर, यदि आपातकाल लागू होने, होने के दौरान अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 20 और 21 क्या होते हैं को छोड़कर सारे अनुच्छेद स्वतः निलंबित हो जाते हैं या स्वतः समाप्त हो जाते हैं। तो ये जैसा कि आप लोग को यहाँ पे मैंने बताई कि ये पॉइंट आप लोग याद कर लेना कि आपातकाल लागू होने के दौरान अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर जितने भी अनुच्छेद होते हैं वो स्वतः समाप्त हो जाते हैं। जैसा कि अनुच्छेद 20 और 21 के बारे में मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया था, तो यदि आपने हमारा वीडियो देखा होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखो कि अनुच्छेद 20 में और अनुच्छेद 21 में क्या है जो वो समाप्त नहीं होते आपातकाल के दौरान। तो आज का वीडियो बेसिकली आपातकाल के बारे में था कि आपातकाल कितने तरह के होते हैं। तो तीन तरह के आपातकाल होते हैं। आपातकाल कौन से संविधान के तहत लिया गया था? तो जर्मनी के संविधान के तहत लिया गया। कितने तरह के आपातकाल कौन से अनुच्छेद में होते हैं? तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन, अनुच्छेद तीन सौ साठ में वित्तीय वित्तीय आपातकाल। ये तीनों के बारे में कि कौन जारी करता है तो राष्ट्रपति, किसकी सलाह पे तो मंत्रिपरिषद के सलाह पे, लिखित के सिफारिश पे। हटाते कौन है तो राष्ट्रपति। कितनी अवधि तक रहता है तो ये छः छः माह तक अनिश्चित काल तक होता है। अनुमोदन कितने दिन पे किया जाता है तो तीस माह, तीन सॉरी थर्टी डेज पे, मतलब कि एक माह पे। और यदि इसका एग्जाम्पल पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा प्रभाव कहाँ पड़ता है तो संघ सरकार में। उद् कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया है तो तीन बार। उन्नीस सौ बासठ से अड़सठ में जब चाइना और इंडिया का युद्ध हुआ था उस टाइम में, और उन्नीस सौ इकहत्तर से पचहत्तर के बीच में इंडिया पाकिस्तान युद्ध के समय में, इसके साथ साथ ही उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर आंतरिक अशांति के बारे में। तो यहाँ तक तो राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में जाना। राष्ट्रपति शासन जो कि राज्य में तांत्रिक संवैधानिक तंत्र फेल हो जाने पर लगा जाता है। तो ये तीनों के बारे में मैंने डीपली जानकारी दे दी हो, तो आई होप सो ये वीडियो पसंद आया होगा। और यहाँ तक देखने के दौरान ये नहीं कि अब छोड़ देना, ये देखो एक से दो बार। इसके बाद ल्यूसेंट का जो एमसीक्यू क्वेश्चन है जहाँ पे आपातकाल वाला चैप्टर है, वहाँ पे जाकर आप क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर बताना कि आपके कितने क्वेश्चन गलत होंगे। तो आई होप सो आपके यदि वीडियो अच्छी तरह से देखते हो तो आपके एक भी क्वेश्चन वहाँ पे गलत नहीं होंगे, क्योंकि वहाँ से जितने क्वेश्चन है सब यहाँ पे आपको अवेलेबल करा दिया गया है। तो थैंक यू दोस्तों हमारे साथ लास्ट तक बने रहने के लिए। आई होप सो ये वीडियो आप लोग को पसंद आए। नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए।